नमस्कार बिहारी नियूज देख रहे हैं आपके साथ में और इसी के साथ करते हैं बुलटिन का अगाज और सबसे ताले नजा लें डालते हैं सुर्खियों पर पूरे बिहार में छट पुजा, श्रांतिपुड महाल में संपन लाखों बरतियों ने उदेमान सुरी को दिया अर्ग छट पुजा पर किये गया थे सुरक्षा के कड़े इंतजाम बिहार के किसानों के लिए खुसकबरी, 75 परकार के क्रिसी अंतरों पर मिलेगा अनुदान, SCHT को 80% तक मिलेगा अनुदान 11 नौंबर को दर्भंगा में रोजगार मेला, 50 फिल्ड ओपिसर की पदो पर होगी भरती, 11 बज़े से 2 पार 3 बज़े तक चलेगा जौब कैम बियार में सिक्षकों की ट्रांसफर की पहले दिन ट्रांसफर एप हो गया, क्राश्ट घबरानी की बज़ाए धैरी रखनी की सला दी गई भारत और दक्षिड अफरीका T20 सिरीच आज से सुरीकुमार करेंगे कप्तानी तिलग वर्मा की वापसी अप्छर पटेल अल्राउंटर के रूपे होंगे सामिल अब खबरे विस्तार से लोक आस्था के वहापर्वे छट पुजा का समापन हो गया, बिहार के पतना, भागलपूर, मुझफरपूर, पुर्निया, गया, बेगुसराय, दर्भंगा, मोतिहारी, छप्रा, गुपालगर्ज, मदुबनी, समीत अन्य जिलों में चट घाटों पर लाखों वरतियों ने उकते हुए सुरे को अर्ग दे कर अपने 36 घंट के कठिन नर्जला वरत को पुण किया, राजदानी पटना के परमुक घाटों जैसे के बास घाट कच्ची तलाब, पंच सिव मंदिर तलाब और माडिक चंद तलाब पर चट वरतियो गुज उठ रहे थे। किसानों के लिए उपलब्ध होंगे, इसके अलावा किसान अब ट्रेक्टर चालित 6, 7 और 8 फिट की सूपर सीडर, पैडी एस्ट्रा चोपर, जीरो टी लेज, एस्कौाइर बेलर और भी कई आधुनिक उपकर्णों का उपियोग कर पाएंगे, बिहार में आयूजित महिला SEI Champions Trophy 2024 का आगाज 11 नॉमबर से 20 नॉमबर तक होगा, जिसमें भारत, चीन, जापार, मलेसिया, कोरिया और थाइलन्ड जैसी टीमें भाग ले रही है, जापान और चीन की टीमें गुरवार को राजगीर पहुँच चुकी है, चीन की टीम जो पेरिस ओलंपिक में रजत परतियुकता के लिए उत्सा आजाताया, चीनी कोच हुआंग योंग सिंग ने कहा कि उनकी टीम नए इवाक खिलारियों को अनुभाव देने के लिए तयार है, वही जापान की टीम भारत लोटने को लेकर बहुत उत्साहित है, और कोच ओजावा काजू यूकी ने कहा कि भारती दर्सकों से मिलकर बहुत उत्साहित है, परतियुकता में 11 नवंबर को चीन का मकाबला थाईलेंड से और जापान का मकाबला जो है कोरिया से होगा, जबकि 16 और 17 नवंबर को चीन और जापान भारत से भीडेंगे, सिक्षकों की ट्रांसफर के लिए आवेदल लेने का काम सुर होते ही, ट्रांसफर एप क्रैश्ड हो गया, जिससे सिक्षकों को टाइम आउट का नोटिफिकेशन मिलता रहा, सिक्षकों ने देर रात तक कोसिस की, लेकिन तकनीकी समस्या बनी रही है, ऐसे में सरकार ने सिक्षकों को घबरानी की बजाए, धैरे रखनी की सल सिक्षकों को 15 दिन का समय दिया, और सिक्षकों को हडबडी में फ़ाँ भरनी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी समय प्रयाप्त है, बिहार सरकार ने सिक्षकों के लिए इस सिक्षकों को स्पोटल पर आवेदन भरनी की समय सीमा 22 नौमबर तक निर्धारित की है, इस द पर दूसर का स्तर बढ़कर खराब स्रेडी में पहुच गया है, राजारी पत्ना समय गया मुझपरपूर, हाजिपूर, सासाराम, सिवान और अनिस सहरों में वायू गुडवत्ता सुचकांक, एकी वाई, चिंता जनक अस्तर पर रिकॉड किया गया, पत्नके समानपूरा म जो खातरनाक स्रेडी में आता है, गया और मुझपरपूर में भी एकी वायू 250 के उपर रहा के अंद्रिये पर दूसर नियंतरर बोड के अनुसार, इन सहरों में वायू पर दूसर स्वास्त के लिए हानिका रख हो सकता है, इधर दरबंगा में 119 सुमगार को संजुक्त सर भवन के कार्याले परिसर में रोजगार मेला का आयोजन क्या जाएगा, ये मेला मित्रता इंस्क्लिूसीब फाइनिंसल सर्विसेस प्राइवेट लेमिटीर द्वारा आयोचित क्या जा रहा है, जिसमें 50 फिल्ड ओपीसर के पदों के लिए इंटर्विव लिया जाएगा, अबर प्रादेशिक नियोजाले की नियोजन प्रादिकारी मिर्नाल कुमार चौधरी के अनुसार ये मिला सुबह 11 बजे से 3 बजे तक चलेगा, अभियर्तियों की आयोचिमा 32 वर्स है और 10 वी तथा 12 वी कक्षा तक की सिक्षा आवस्षिक है, चैनित उमें द्वारों को 13 हजार से 17,000 रुपए मासिक वितन, मुफ्त, आवास, फ्यूल खर्च और अनिलाब भी दे जाएंगे, एक्षुक में द्वारों को नियोजाले या भारत सरकार के NCS पोटल पर निवंधन कराना अनिवारे है, ब्यार में फिलाल थन के आसार नहीं है, मौसम भाग के मताबिक गामी कुछ दिनों में तापमान में कोई बड़ी गिरावत होनी की संभावन नहीं है, पत्रा भागलपूर पुर्णिया गया और मुझाफर पुर समीत सभी जिलों में मौसम फिलाल समानने रहेगा, दिपावली और छट पुजा के बाद आमतोर पर ठंड की सुरुआत हो लेकिन इस बाद नवंबर के पहले सब्ता के बाद भी ठिटुरन का असास नहीं हुआ है, वही दो दिन बाद तापमान में हलकी गिरावत आ सकती है, मौसम बिभाग के मुताबिक राज्यों में फिलाल किसी भी चक्रवाती गतिविधी या बारिस की संभावन नहीं है, लिए नाव में सवार थे, नाव में छमता से अधिक लोग सवार थे और जैसे ही ये किनारे से दूर निकली आचानक ना पलट गई, मृतकों की पैचान बिट्टु कुमार सिंग और दसई माजी के रूप में हुई है, हादसे में आठ अन्य लोग तैर कर अपनी जान बचा राम कुमार की घर, बिती रात दो बजे उनकी पूजा रूम में एक आठ फीट लंबा मगरमाच को सुच गया, इस घटना की जनकारी अस्थानी पर सासन और वन विभाग को दी गई, सुचरा मिलते ही नौगचिया रेंज ओपिस और वन विभाग की टीम मौके पर पहुच चल रहे थी वादादे के रेषक्यू ओप्रियसन में किसी भी व्यक्ति को कोई नुकसान नहीं पहुचा है। थी नौन्युक्त राजस्व करमचारियों के अस्थांतरण के लिए आए आवेदन भी निरस्त कर दिये हैं विभाग ने असपस्ट किया है कि बिहार राजस्व करमचारी सन्वर्ग नियमावली 2011 के तहद अंतरजिला अस्थांतरण का कोई परावधान नहीं है हाली में 11 नौ बिहार में घुमने के लिए हैं और यह लगता है कि वे सिर्फ मौज बस्ति कर रहे हैं उनका यह भी कहना था कि बीजेपी को सब्ता में रहते हुए बिहार के लिए कुछ ठोस कदम उठानी चाहिए थी खासकर बिहार को विसीस राजी का दर्जा देलाने की दिसा में उन्ह लोगों को आर्थिक नयाय चाहिए जो लोग डिग्रे लेकर घर पर खाली बैठे हैं उन्हें काम मिलना चाहिए बियार के मुख्यमंत्री नितीस कुमार के बेटे निसांत कुमार का वीडियो सोसल मेडिया पर वाइरल हो रहा है उसमें उनसे राजनीती में सामिल होने के ब रिद्ने आया हूँ ताकि और अच्छा सुन सकूँ निसांत की इस बयान के बाद सोसल मेडिया पर उनके लिए कई तारीफों की पूल बांधे जा रहे हैं एक यूजर ने यहां तक लिख दिया कि वे तेजस्वी यादों से कहीं ज्यादा बेहतर हैं बिहार के तरारी कोई फर्क नहीं रहा गया है दोनों यह पार्टिया लोगों को सिर्फ डर दिखाकर बोट ले रही है वही तरारी विदानसवा छेत्र में जन्सुराज पार्टी के पोश्टर फाड़े जाने पर कहा कि बिहार के अपरादी मुझे जानते नहीं है मैं डरने वाला नहीं हू मैं बीना सिपाही के चलता हूँ ऐसे ऐसे सैकडों अपरादियों को उल्टा टांग देंगे उन्हें पता भी नहीं चलेगा बिहार में नेता चार गन्मैन लेकर चलते हैं लेकिन मैं पिछले दो साल से पैदल चल रहा हूँ एक भी सिपाही नहीं बिहार में लोकास्ता के महापर्वे छटपूजा के समापन के बाद भारती रेलवी ने सरमिकों और यात्रियों के सुधा के लिए स्पेसल ट्रेनों का संचालन सुरू किया है आज आठ नौवंबर को पतना, दानापूर, बरावनी समेत बिहार के विभिनेश टिस्मों से तीन दर्जन से जादा स्पेसल ट्रेने रवाना होंगी ताकि लोग समय पर अपनी कार्यस्तलों पर लोट सके पतना जक्सन से खुलने वाली परमुक जो स्पेसल ट्रेन है बतादे कि ट्रेन नंबर 02393 पतना नई दिली स्पेसल वाया डिडियू पर्यागराज रात आठ ब चार चार आठ पतना अहमादाबाद स्पेसल वाया डिडियू कानपूर आगरा कोट कोटा रात साढ़े दस बज़े इसके साथ ये बिहार के अनेश टेस्तनों से भी ट्रेने रवाना होगी जो ट्रेने चलने वाली है उनकी सुची आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं भारत और दक्षण अपडिका के बेच आज से किंक्समीट डर्बन में सुरू हो रही चार मैचों की टीट्विंटी स्रीज का पहला मुकाबला एहम होगा भारती टीम जिसका नत्रिप्तो सुरे कुमार यादो करेंगे स्रीज की सुरवात शांदार तरीके से करना चाहती है बांगलादेश के खिलाफ हालिया स्रीज में बदलाव के बाद इसमार टीम में तीलक वर्मा की वापसी हो सकती है जबकि अक्षर पटेल को आल राउंडर के तौर पर सामिल किया गया है इस्पीन विभाग में रभी बिस्नोई को मौका मिल सकता है तेज गिंद बाजों में अरसदीप सिंग, आविस खान और यस दयाल की तिकड़ी खेल सकती है चोड के कारण रियान पराग और मयांक यादो बाहर है नितीश कुमार रेड़ी, वासिंग्टन, सुन्बर और हरसित राना को टीम में नहीं चुना गया है संभावित प्लेइंग 11 में सुरे कुमार या अर्मान कुमार इसी के साथ बढ़ते हैं आज की सवाल की ओर आज का सवाल है भारत और दक्षिड अपरिका के बीच आज से किंग्समीड में होने वाले मैच में किसका पलड़ा भारी है आप अमना जवाब हमें हमारे कमेंट सक्षन में लेकर जरूर बताएं आज के लिए ताहीं बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखती रहें बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप यूटूब चैनल पर देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फिस्बुक पेस पर देख रहा है तो लाइक और फॉलू जरूर कीज़ेगा धन्यबाद